बात करने वाले हैं फ्रेंड्स, एक नई वैकेंसी निकल के आ रही है BECIL की तरफ से, Broadcast Engineering Consultant India Limited की तरफ से वैकेंसी निकल के आ रही है। इंटरव्यू बेसिस पे वैकेंसी है, यानी आपको वॉकिंग इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए डायरेक्टली ये जाना, जाना है आपको, और आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन होगा तो आप फॉर्म को भर के जो है वहाँ पे पैसे जमा करके जो है आप सिलेक्शन हो सकते हैं। तो ये वैकेंसी बहुत ही अच्छी है, यहाँ पे फ्रेशर के लिए भी है। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे Notification वाले सेक्शन में इनकी जो वैकेंसीज का सेक्शन होता है BECIL की वेबसाइट पे आपको जो है ये पब्लिश किया गया है। और मैं आपको दिखाता हूँ वैकेंसी कहाँ की है। काफ़ी सारे वैकेंसीज इनके वेबसाइट पे चलती रहती है। एक जो है आउटसोर्सिंग कंपनी है जो क्या करती है ना, गवर्नमेंट को प्रोवाइड करती है आउटसोर्सिंग के माध्यम से सीटों को। जिस तरह से बिहार में बेल्ट्रॉन का काम होता है उसी तरह से ये भी होता है, इसका भी काम है। लेकिन ये देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये वैके-, ये जो कंपनी है ये जो है एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंटरप्राइज है, under ministry of information and broadcasting के अंतर्गत ये कंपनी आती है। यानी जो है, अ, यहाँ पे आपको कोई भी धोखाधड़ी नहीं होगा। ये जो है थोड़ा सा फीस आपको एप्लीकेशन फीस ज़्यादा रहता है यहाँ पे, लेकिन ये जो है बिल्कुल आ, मतलब ministry of information and broadcasting के अंतर्गत ये काम करती है। और यहाँ पे जो है एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइज है, इंटरप्राइज कंपनी है ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप आएंगे तो यहाँ पे आपको ये मिल जाता है Notification एडवर्टाइजमेंट नंबर एक सौ चौरानवे, और यहाँ पे जो भी है देख सकते हैं Attend Walk in interview, यहाँ पे ये बीस सितंबर को अपलोड किया गया है। आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड करना है। तो मैं इसे क्या करता हूँ फ्रेंड्स, डाउनलोड कर लेता हूँ। इस पर आप क्लिक करेंगे तो डाउनलोड होने का आ जाएगा। इस तरह से डाउनलोड कर लेंगे अपने मोबाइल में। और यहाँ पे देखिए आपको जो है ये Notification यहाँ पे जारी किया गया है, बीस तारीख को ये Notification आया है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे सबसे पहले हम समझते हैं ये Notification जो है कहाँ के लिए वॉक इन इंटरव्यू है। तो देखिए वॉक इन इंटरव्यू जो है अटेंड करने का जो एड्रेस है वो देख सकते हैं भोपाल है, जो कि बोला गया है कि तेईस एंड ट्वेंटी नाइन इसी महीने में तेईस और ट्वेंटी नाइन सितंबर को ये जो है यहाँ पे ये लोग कंडक्ट कर रहे हैं। Purely on fixed term contract basis, मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये वैकेंसी होने वाली है। वॉकिंग इंटरेक्शन है, मतलब आपको जाना है वहां पे डायरेक्टली आपको जो है इंटरव्यू देना है, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे आपके जो पोस्ट रहने वाले हैं, यहाँ पे पचास पोस्ट हैं data entry operator and office boy के। सैलरी भी बोला गया है आठ से दस हजार और ग्रेजुएशन बोला गया है, आप देख सकते हैं पचपन परसेंट मार्क्स के साथ। वाह क्या बात है। Knowledge of typing desirable experience बोला गया है, टाइपिंग स्पीड मिनिमम चालीस वर्ड पर मिनट आपके होने चाहिए। और साथ ही साथ बोला गया कि अगर आप एक्सपीरियंस में वन ईयर का वर्किंग एक्सपीरियंस है किसी भी गवर्नमेंट में या प्राइवेट में तो अच्छा है। और एज लिमिट अठारह से पैंतीस वर्ष आपकी होनी चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहला पोस्ट है। इसके बाद जो पोस्ट है friends, data analyst, social media analyst की पोस्ट है, जिसमें बीटेक बोला गया है in computer science and MBA from recognise university marketing, एक साल का एक्सपीरियंस है, इसमें भी पचास सीट है, पंद्रह से पच्चीस हजार के बीच सैलरी होगा।
रिसर्च एसोसिएट कंटेंट राइटर के पोस्ट हैं, एमबीए फ्रॉम रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और एक साल का एक्सपीरियंस है। एज लिमिट 24 से 32 वर्ष और 25 से 40 हज़ार के बीच आपकी सैलरी है। इसके बाद यहाँ पे जो अगला पोस्ट है associate consultant creative content writer, graphic designer, video editor का यहाँ पे पोस्ट है। PG diploma in mass communication management या ग्रेजुएट इन डिजाइन या मास कम्युनिकेशन बोला गया है और दो से चार साल का एक्सपीरियंस है कंटेंट राइटिंग में या जर्नलिज्म में या यूआई या यूएक्स डिजाइन में, ग्राफिक्स डिजाइन में, वीडियो में या एनिमेशन में। तो 40 से साठ हज़ार की सैलरी आपको देखने को मिलेगी। 30 यहाँ पे आपको जो है पद रखे गए हैं। इसके बाद यहाँ पे जो है कंसल्टेंट सीनियर कंटेंट राइटर के पोस्ट हैं, एमबीए या post graduation diploma in journalism बोला गया है। 60 से अस्सी हज़ार की सैलरी है। एक्सपीरियंस जो है 10 साल का बोला गया है। पांच सीटों पे वैकेंसी यहाँ पे निकल के आ रही है। इसके बाद बोला गया फ्रेंड्स की सीनियर कंसल्टेंट प्रोजेक्ट लीड की वैकेंसी है, 80 से 1 लाख सैलरी है, पांच पदों वैकेंसी है। इसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स अगला जो पोस्ट है 1 लाख से ज्यादा आपको सैलरी देखने को मिलेगी। प्रिंसिपल कंसल्टेंट प्रोजेक्ट मैनेजर के पीजी डिप्लोमा या एमबीए एंड बीटेक या बीई एमसीए कुछ भी किए हैं आवेदन कर सकते हैं। 12 साल का एक्सपीरियंस बोला गया है, 10 पोस्ट यहाँ पे रखे गए हैं। तो ये फ्रेंड्स जो है वैकेंसी निकल के आ रही है। इसमें आपको देखिए इंटरव्यू में जाने से पहले आपको क्या क्या जो है कॉपी इंक्लोज करना है at the time of interview along with following documents बोला गया है। एजुकेशनल या professional certificate, birth certificate, caste certificate, work experience, PAN, Aadhaar, copy of EPF. अगर आप पहले से कहीं काम कर रहे हैं तो उसका अवेलेबल है तो आप कॉपी ईपीएफ दे सकते हैं, जो पीएफ फंड पैसा कटता है। पुलिस वेरिफिकेशन आपको चाहिए। और यहाँ पे ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन फी आपको पाँच सौ नब्बे रुपये वो लोग लेंगे जनरल ओबीसी के लिए और दो सौ पंचानवे रुपया S C S T P H के लिए आपको लेंगे। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया टर्म कंडीशन। और आपको जो है एक रिज्यूम भी जरूर बना लेनी है। बाकी यहाँ पे बोला गया फ्रेंड्स ये कॉल है, अगर आप बात करके कुछ इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप कॉल कर सकते हैं या इस मेल को जो है मेल कर सकते हैं। यहाँ पे जानकारी बताई गई है। साथ ही साथ बोला गया कि आप candidates can prefer to submit the demand draft या favour of broadcast engineering consultant. अगर आप चाहते हैं कि डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से पैसा जमा करें तो आप डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से भी पैसा जमा कर सकते हैं, या आप जो है ऑनलाइन यहाँ पे कैश भी का भी माध्यम है जो कि स्पॉट आपको पैसा वहाँ पे देना होगा रजिस्ट्रेशन फी के तौर पे। तो ये फ्रेंड्स वैकेंसी निकल के आ रही थी और ये फॉर्म आपसे फिलअप कराएंगे जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा इंटरव्यू के बाद। तो ये देखिए आपको जो है फॉर्म को भरना होगा, या हो सकता है कि इंटरव्यू से पहले आपको ये फॉर्म को भरवाएं और एप्लीकेशन फी लें और उसके बाद आपको इंटरव्यू में अपीयर होना है। तो ये फ्रेंड्स जो है वैकेंसी निकल के आ रही थी, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। एक बार और जो है आप यहाँ पे देखेंगे ये जो है कहाँ की है, तो palace residency MP tourism near 45 bungalow TT Nagar Bhopal, tentatively on तेईस नौ दो हज़ार बाईस से लेकर उनतीस नौ दो हज़ार बाईस for deployment at department of public relation government of Madhya Pradesh. मतलब जो आपका डिप्लॉयमेंट करेंगे जहां आपको वर्क करना है वो जो होगा आपका department of public relation government of Madhya Pradesh का ये जो है ये लोग डिप्लॉयमेंट करेंगे। तो ये आउटसोर्सिंग के माध्यम से फ्रेंड जो है ये वैकेंसी जो है निकल के आ रही थी। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। आप जो इस वेबसाइट पे विजिट करके काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन को और भी ले सकते हैं, काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ पे चलती रहती है, तो आप देख लेंगे। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए जाए तो और देखते रहिए jobs talk by dileep. Thank you for watching. जय हिंद।